If fx is equal to x raise to power 5 plus 1 mode of x square minus 4x minus 5 plus sin of mode x plus cos of mode of x minus 1 then fx is not differentiable at तो गर हम दिखेंगे हमारे पास में जो fx से वो तीन फंक्शन का summation की form में ली हो है पहला फंक्शन है gx which is x raise to power 5 plus 1 mode of x square minus 4x minus 5 फिर है hx which is sin of mode x फिर है हमारे पास में k of x which is cos of mode x minus 1 ठीक है अब अगर हम ध्यान से दिखेंगे यहां पर तो हम function का graph draw करते हैं ठीक है तो अगर मैं अपने function का graph draw करूँ है यहां पर तो value कह जाएगी यहोगी है y axis यहोगी है हमारे पास में x axis ओके now x raised to power 5 plus 1 यह है mode of x square minus 4x minus 5 फिर है plus में sin of mode x plus cos of mode x minus 1 तो से पहले है kx के लिए मैं graph draw करूँ है ठीक है kx का है हमारे पास में cos of mode x minus 1 तो x is equal to 1 पे अंदर की value 0 हो जाएगी तो cos 0 की value होती ही 1 तो x is equal to 1 पे value 1 हो जाएगी ठीक है अब उसके बात क्या होगा इस side भी graph normal ऐसे ही symmetrical 2-pi interval पे बनता रहेगा ऐसे हमें पता है बाकी की value क्या होगी इस side भी जाएगे तो भी क्या होगा वो positive जैसे ही behavior करेगा अगर मैं one से left में जाओंगा तो भी और right में जाओंगा तो भी और हमें पता है cost भी graph symmetrical होता है तो कोई problem ही नहीं है ठीक है यह हो गया हमारा graph अब दूसरा function है हमारे पास में hx इसे मैं draw करता हूँ किसे green color से ठीक है sine of mode x तो हमें पता है positive के लिए हमारा function कैसे draw होता है यह c यह कहा है kx हमेशा continuous था हमारा है अब hx अब hx लेखते है तो 0 से आगे गए तो हमेशा हमारा function इस तरीके से होगा ठीक है तो यह हमारा क्या है normal 2 pi time period से रोटर होगा लेकिन mode x लगने से क्या होगा minus direction में भी plus जैसा ही हो जाएगा तो इस तरीके से हमारा graph हो जाएगा तो अगर हम देखेंगे 1 के ऊपर हमारे पास में sharp point आ गया और sharp point means हमारा function differentiable नहीं हे तो जो हमारा hx है वो किते point पर differentiable नहीं है वो एक point पर differentiable नहीं है अब GX को मैं दुबारा देखता हूँ, हमारे पास में जो GX से दुबारा देखता हूँ, तो GX है हमारे पास में, X raised to power 5 plus 1, ओकी, फिर है mode of, mode of what है, X square minus 4X minus 5, तो इसके अगर मैं factors करो हूँ, तो जाएगा X minus 5 into X plus 1, जाएगा mode में, ना, अब क्या कर सकते हैं, इससे हम नहीं ह अगर हम देखेंगे यहाँ पे, तो मैं X minus 5 into X plus 1 का graph रोकर हूँ, ठीक है, तो मैं सबसे पहले graph रोकरने वाल हूँ, X minus 5 into X plus 1 का, तो हमें पता है, यह value क्या है, 5 पे 0 होगी, और minus 1 पे 0 होगी, तो minus 1 पे value होगी 0, ठीक है, और कहाँ 0 हो रही है, 5 पे, तो यह होगा हमारे graph यहाँ अतनीके बात क्या होगा, यह upward चला जाएगा और इस तरीके से बन जाएगा, and then value ऐसे ऊपर चल जाएगी, ठीक है, यह होगा हमारे पास, mode of X minus 1 into X plus 1 का graph, अब देखेंगे, बच इन्टू में कहा है, हमेरे पास में X की power 5 plus 1, एक important बात, मैं नीचे ग्राफ पहले erase करत हो यहाँ से, ठीक है, तो यह हमारा original graph किस तरीका देखेगा, कुछ इस तरीके से देखेगा, अब X की power 5 plus 1 जो है हमारे पास में, अगर हमारे पास में X greater than or equal to minus 1 हुआ, तो यह value क्या रहेगी, हमेशा हमारे पास में greater than 0 रहेगी है, तो यह जब positive होगा, तो यहाँ पर positive है, त इसके इधर हमारा point positive था, और इसके इधर क्या होगा हमारा point negative है, तो multiplication पर हम जाएंगे, तो overall value क्या होगी हमारे पास में कुछ continuous ही नीचे आ जाएगी, क्योंकि C, जैसे ही अगर हम X less than minus 1 होते हैं, तो X की power 5 plus 1 क्या आता है, less than 0, तो यह value negative हो जाएगी, अब C, अगर यह value हमा जाता है इसके बाद में, तो अगर हम देखेंगे, यहाँ पर हमारे पास में कोई sharp point नहीं आता है, हमारे पास में सिर्फ एक sharp point आता है, वो किस पाता है, X is equal to 5 पे, है ना, और इसके लिए भी आता है हमारे पास में एक sharp point कहां पे, X is equal to 0 पे, तो हमारे पास में दो non-differentiable point ह correct answer is option A